विशु बिक्या सिक्ती पीड मान एना देभी को धार्मिक प्रिटन्स तल के साथ अब टूरिजम की दिस्टी से भी विक्सित किया जाएगा जिसके लिए मंदिर नियाज दौरा विदेशों की तर्स पर गलास स्काई बॉक बीज का निर्मान किया जाएगा जिसे शरदालों क यहां रोचक एक्टिविटी करने का मौका मिलेगा उपयोक्त रोहित जंबाल ने बताया कि हाल ही में मंदिर नियास की बैटक में इसे लेकर परस्ता पारित किया गया जल्द ही इसकी परपोसल बनाई जाएगी और बगोलिक परस्तितियों का अधिन करने के बाद इसके निर् डालों की संख्या में भी इजाफा होगा और टूरिजम को भी काफी बढ़ावा मिलेगा हालांकि बिदेशों में ऐसे ब्रिज का चलन काफी समय है जिसके चलते भारत में भी एक तो जगाउं पर ऐसे ब्रिज के निर्मान किया गया जहां इसका काफी अच्छा रिस्पॉस आता है उन्होंने इस ब्रिज के बारे में जनकारी देते हुए बताया कि इस ब्रिज का निर्मान बहली के साथ किया जाएगा जब भी कोई बिकती इस ब्रिज यानि गलास के उपर चलेगा तो उसे लगएगा कि वेहबा में चल रहा है इसके लंबाई करीब 100 मिटर होती है ब्रिज के दूसरे चौर पर गार्टी का बहुत ही खुबसूरत निजारा देखने को मिलता है जल्द ही इसका परस्ताब पारित करके परपोजल बनाई जाएगी और इसके निर्मन कार्या शुरू किया जाएगा डवलप्मेंट इशूस तो कई थे और उन पे जो है निर्ने लिये गए पर कुछ इसमें चार पांच निर्ने ऐसे हुए हैं ट्रस्ट में जिनके जो हैं मंदिर ट्रस्ट को जो हैं इसके समय आने पर जो हैं अच्छे परणाम सामने आने की उमीद है तो इसमें सबसे पहले तो ये निर्ने लिया गया कि नैना देवी धार्मिक प्रेटन स्थल के रूप में तो विक्सित होई चुका है पर जब वहां पर बगजन पहुंचते हैं तो कोई और उन्हें कोई अक्टिविटी करने के लिए नहीं मिलती तो ये सोचा गया है कि वहां पर एक ग्लास स्काइवाक ब्रिज जो है बनाया जाए जो विदेशों में कई जगा पे इनका चलन है और एक बहुत अच्छी टू बने हैं विदेशों में और भारत में भी एक जगा में बने हैं तो बड़ा अच्छा उसका रिस्पॉंस आता है तो इसका कंसेप्ट ये है कि ये वैली साइड पे जो हैं एक ब्रिज का निर्मान किया जाता है जिसमें आदमी जब ग्लास के उपर चलता है तो उसको ऐसे ल दूसरे एंड के छोर पे पहुंचता है तो वहां घाटी का बड़ा अच्छा नजारा जो है मिलता है और एक बड़ा अच्छा दिर्शे जो है बनता है